नमस्कार वद्दे महत्रम जैहिन स्वागत है आप सभी का आपके आपती यूट्यूब चैनल सिरी जाओ एजुकेशन पर साथियो आज से हम सीटेड की MCQ सिरीज प्रती दिन करवाने वाले हैं जी हाँ चलिए आज से हम हिंदी पेड़ागॉजी का हिंदी शिक्षर सास्त्र क की MCQ आज से सुरू करने जा रहे हैं पूरा लास्ट तक देखेंगे जो साथि नए होंगे हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे चलिए चलिए हमारा पहला क्वेश्चन है निम्न लिखित में से किस कारे के लिए सब्द को से सहायता नहीं मिलेगी देखिए यहाँ पर इस वाथियों निगेटिव में है क्वेश्चन है ना तो कौन से कारे के लिए सब्द को से सहायता हमको नहीं मिलती तो उच्चारर में सुधार करोगे यह तो सुधार में होगा सब्द संपंदा में सुधार ये भी होगा वर्तनी भी सुधरेगी तो सब्द कोस यदि दिशनरी का आप उपयोग कर रहे हो तो क्या लिखावट में सुधार होगा नहीं दिशनरी से लिखावट में सुधार नहीं होता तो उत्तर हो जाएगा इसका देन क्लियर है भई चलो आगे बढ़ जाते हैं और आगे बात करें question number two की देखो समगर भवतिक प्रतिक्रिया विधी में खाली स्थान अबोधन विशय का अधार है तो कौन सा अबोधन विशय का अधार है भई अबोध मतलब ज्ञान की बात हो रही है बोध कैसे होता है स्रवर, पठन, वाचन, लेखन तो इसका सही उत्तरा जाएगा स्रवर ठीक है चली आगे बढ़ते हैं भाई question number three question number हमारा तीसरा है देखो जब विध्यार थी भाई जब विध्यार थी आनंद के लिए किसके लिए साथियो आनंद के लिए जब विध्यार थी आनंद के लिए पढ़ता है तो इसका तात पर यह क्या है भई देखो जब बच्चा पुरा आनंद ले लेके पढ़ रहा है तो वो विष्टार से पढ़ेगा तभी हर चीज को समझ पाएगा और आनंद ले पाएगा है ना तो इसका उत्तर हो जाएगा तीसरा का डी ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर चार की तरब तो क्वेश्चन नंबर चार देखो भासा संकेत परिवर्तन और भासा संकेत मिस्रार बहुदा खाली स्थान देखे जाते हैं तो क्या देखे जाते हैं भाई इसका उत्तर क्या हो सकता ह है मित्रों देखो भासा संकेत परिवर्तन और भासा संकेत जो मिस्रार है यह बहुदा एक भासी बच्चों में द्वी भासी बच्चों में पठन वैकल ग्रशित बच्चों में या गरन वैकल ग्रशित बच्चों में तो किसमें यह देखे जाते हैं भाई जो द्वी भासी ब कोड़ने वाले जो बच्चे हैं उनमें क्या पाई भासा संकेत मिस्त्रार मतलब दो भासा का मिस्त्रार कर देते हैं तो भासी जो बच्चा है ना बीबाशी बच्चों में इस तरह की जो qualities देखे जाते हैं ठीक है इसका उत्तर B हो जाएगा आगे बढ़ते हैं भाई question number 5 देखो भासा की अधार्भूत संकल्पनात्मक सरशनात्मक इकई अधार्भूत सरशनात्मक इकई भासा की तो भासा की अधार्भूत सरशनात्मक इकई क्या है भई ए स्वनिम बी आकरिती सी लेखा चित्रिया दी भासा विश्यक तो भासा की जो सरचनात्मक इकाई है वो होता है स्वनिम में किसमें होता है भई चलो क्लियर है आगे बढ़ जाते हैं आगे बात करेंगे question number 6 की देखे question number 6 है आपके live n की श्क्रीन पर दिख रहा होगा भुविकलपी प्रस्च लोज परिक्षण assesset निम्न का मिलान करो आधि प्र他们 के उन प्रकारों के उधार्ण है जिसे हम वह मां लाली स्थान परिक्षण क्रूप में देखते हैं किस परिक्षण क्रूप में हम देखते हैं तो वस्टुनिष्ट में पात्र लेखन में मौखिक में निबान में पात्र लेखन में क्या ऐसे प्रश्ण को देखेंगे क्या नहीं निबान में भी नहीं देखेंगे तो ऐसे प्रश्ण वस्टुनिष्ट होते हैं ऑप्टनल वाले होते हैं तो इसका उत्तर जायेगा. प्लियर है? चरी. Q pneum. 7 में आजाते हैं. यदि आप सब्दों के सिर्फ समनार्थी और विपरीटार्थी जानना चाहते हैं. पतलब समनार्थी सब्द और विपरीट सब्द के बारे में जानना चाहते हैं, तो आपको किसकी आवसक्ता होगी तो किसकी आवसक्ता होगी बई क्या सब्द कोस्की आवसक्ता होगी संकलन या सब्द समुहों के सूची कोस्की आवसक्ता होगी तो उत्तर हो जाए गसी सब्द समुहों के सूची कोस्की जो है आवसक्ता इसके लिए परती है चलिए आगे बढ़ते है वर्ग सब्द पहलियों के भासा, खेल विद्यार्थियों को उनकी खाली स्थान सुधाने में मदद करता है, तो क्या सुधाने में मदद करता है भाईए, पठन, सब्द संपदा, खे, लेखन और वाचन, तो वर्ग सब्द पहली, देखो, वर्ग सब्द का पहली बना रहे है बच्चों के सामने तो अगर बच्चों के सामने आप सब्द की पहली बना रहे हो बच्चों में सब्द संपधा विक्सित होगा है ना तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा भई आठवा का उत्तर भी हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ जाते हैं को संपये हैं और क्वेशन नमबर नाइन हैं यह जो क्वेशन नमबर नौइन में तो दखो शूष्री सुधिना कख्चा एक में भासा पढ़ाती है वह अपने विद्यार्थियों को कविटा और सीसुगित पढ़ाना पसंद करती है जिन्हें विद्यार्थी पहले सुनते हैं फिर दोलाते मतलब कख्षा में क्या कर रहा है जो सुस्री सुनिधा मेडम है सुधिना मेडम वो शिसुगीत बच्चों को पढ़ा रही है और शिसुगीत बच्चों को क्यों पढ़ा रही है क्या वज़ा हो सकता है स्रवर वाचन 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 पठन और पठन पठन भाइक सीशुगीत बच्चे को सुना रही है, कक्छा पहली में तो पथन तो आएगा, देखो यह इसमे पढ़ना भी नहीं आएगा, वह सुना रही है ना, न पढ़ना आएगा न रेखना आएगा, बी तो अकठी जाएगा और श्रवान पथन पथन तो आय गई नहीं अल्रडी ये कटेगा वाचन पथन तो आये गई नहीं तो पथन वाला सब्द आल्रडी कर जाएगा आपको है नहीं आसे तो पथन स्रवान पथन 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 बड़ते करते हैं क्वेशन नमबर 10 पर बढ़ते हैं मतलब कहने का क्या तफ़ पर यह भाई जब कोई भी बच्चा भासा का उपयोग कर रहा है और भासा का उपयोग कैसे कर रहा है अपनी भावना समवेगर विचारों को ब्यक्त करने के लिए भासा का उपयोग कर रहा है तो भासा को किस कारे के रूप में प्रयोग कर रहा है भ पंवाले को प्रकट कर रहे है जब तक वह और तक पूर्ण तरीके से प्रकट नहीं करेगा तो क्या वह years समझ पाएगा जिन नहीं ब्यांजग आर्थ पुन तरीके से जब वो बच्च बोलेगा तो समझेगा तो क्वेशन दसक क्या आजाएगा सी आजाएगा ठीक है चली कोशन नंबर 11 के तरफ बढ़ते हैं मजेतार क्लास है आप सभी जितने भी साथी जुड़े हुए हैं चैनल क कौन से चमता है जिसमें वो सुधार कर रहा है क्या लेखानेवम स्रवानेवम लेखन पठानेवम लेखन स्रवानेवम पठन तो देखो क्वेशन को समझना स्री जगवीर अपनी कक्षा 2 में सुरूत लेखन अब सुरूत लेखन का उपयोग होगा मतलब सुरूत मतलब सुन ुकर और लेखन क्लियर है अब है चलो आगे बाते है बही क्वेश्य नम्मर 12 क्या कहता है लो कि पथन को प्रभावित करने वाली जो अधिगम विकलांगता थे टो परचन को कौश्फर क्यों तो क्याका πराइब यहांप बात ओर हो रही है परफन को प्रभावित करने की हो रही है तो आंसर भी डार्रेक्टर परफन में आयेगा नहीं क्योंकि भात जब इसका परफन में हो रही है तो आगे बढ़ जाते हैं भाई, question number 12 हमने अल्ड़ी देख लिया, question number 13 के तरह बढ़ते हैं, धमाकेदार तरीके से आप पढ़ रहे हो, अच्छा कर रहे हो, I hope आप जो है, इस बार सीटेट की परिक्षा उत्लिन हो जाओगे, question number 13 देखो, तो सूसरी परिवीन की कक्ष, आप देखो, सूसरी जो परिवीन मैडम है, वो कक्षा में बहुदा विद्यार्थियों से अप एक्छा कर रही हैं, कि वे पीछे-पीछे दोहराएं, मतलब यह दोहराने पर यहाँ पर बल दिया जा रहा है, है ना, दोहराने पर बल दिया जा तो किसका यह उप्योग कर रही है मैडम, क्या कर रही है तो अपने कक्षा में यह पुनरा वित्ति, दोहराना मतलब पुनरा वित्ति, यह यह यतना, किसी भी चीज का आप दोहराना मतलब रूट लर्निंग, मतलब पुनरा वित्ति की बात हो रही है, तो इसका उत्तर क्या क्या हो जाएगा तेरा का यह आ जाएगा ठीक है ओके चली आगे बढ़ते हैं भाई को से नंबर तेरा हो गया आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के तरह बढ़े सस्वर पठन गतिवी धिया है अब सस्वर मतलब स्वर के सांथ जब आप कोई भी पड़ पड़ रहे हो न तो यह क्या गतिवी धिया है कौनसी गतिवी धिया है इसमें बच्चक सीख क्या रहा है तो पढ़ना सीखना सुरू करने वाले पाठकों के लिए ये लाबदायक है पढ़ना सिखना शुरू करने वाले पाठकों के लिए लाबदायक नहीं है एक पोजिटिव में है एक निकेटिव में है ठीक है केवल पठन के लिए लाबदायक नहीं है या पठन का उच इस्तर तक पहुछने के लिए लाबदायक नहीं है इसी लिए अकसर देखना आप कक्षा में एक दिन बच्चे को गीत पढ़ा दो गीत सुना दो गीत गवा दो बच्च क्या है उसी दिन से उसको पूरा दिमाद में बठा लेता है क्यों क्यों कि स्वार के साथ हो रहा है तो यह इसका उचीद उत्तर आजाएगा ठीक है चलि क्यों से इस्थिती में उपचरात्मक शिक्षन दिया जाना चाहिए कौन से इस्थिती में उपचरात्मक उपचरात्मक मतलब यह क्या है रिमेडियल टीचिंग की बात कर रहे हैं किसकी बात कर रहे हैं रिमेडियल टीचिंग की बात कर रहे हैं तो कौन से इस्थिती में य प्रति स्वया मध्यन करना चाहते हैं तब या कहानिक पुस्तक पढ़ना चाहते हैं तब देखो भई रिमेडियल टीचिंग करते कब हैं बच्च जब नहीं सीख पा रहा उनकी कमियों को जानकर हम करते हैं तो बच्च आनन्द ले रहा हो तो तो करेंगे ही नहीं है ना क्यों करेंगे भई अब विद्यार्थी पढ़ाई हुई आउधार्णा को समझ नहीं पा रहा ये बात है ना भई कोई भी आउधार्णा को बच्च जब समझ नहीं पा रहा तब करते हैं रिमेडियल टीकिंग बाकि कोई भी आप्शन नहीं होगा ठीक है तो आंसर क्या हो लेगा चलिए बड़ते हैं क्वाशन साथ तो प्रतम भास अर्जन की यहां पर बात की जा रही है शो मप्शन से हमको चीज 数ह होती है यहां प्राकृतिक रूप से अर्जित की जाती है इसके लिए प्रशिक्षर की आवशकता है इसके लिए आपचारिक निर्देश की आवशकता है यह बच्चे के सचेत प्रयासों के मादपस्चा जो है अर्जित होती है तो किस से अर्जित होती है भई यी चीज इसको option जो आपको देखने से समझ में आएगा यहाँ प्राकृति ग्रूप भई भासा अर्जन language acquisition की यहाँ पर बात की जा रही है तो भई language को हम अर्जित कैसे करते हैं naturally तरीके से प्राकृति ग्रूप से जिस परिवेश में जिस परिवार में हमने जन्वलिया है उस परिवार की भासा को हम क्या करते हैं में स्वाताहर जीत कर लेते हैं मेरे दोस्त तो यह इसका उत्तर आ जाएगा ठीक है चली अगला question number 17 17 है लेकिन खात्रा नहीं है मरे दोस्त अब जेड़ डीपी निकठष्ट विकास का छेत्र सब्दावली किससे संबंधित है ऐसा question तो आते ही है समाजिक संस्कृतिक सिध्धान शंग्यानात्मा विकास के सिध्धान व्यवहारवादी थियोरी या फिर मनोविशलेशित सिध्धान तो क्या है भाई question number 17 का अंसर क्या हो जाएगा देखो निकठष्ट विकास का सेत्र अब निकठष्ट विकास मतला बच्चे अपने अपनों से बड़े माता पेता से सीखते हैं तो ये समाजिक करन ही तो है न भाई एक प्रकार का क्या है एक प्रकार का ये समाज से भाई अपने परिवार के लोगों से वो सीख रहा है अंदर आता है उत्तर ए हो जाएगा चलिए आगे बढ़ जाते हैं भाई क्वेशन नंबर 17 हमने देख लिया अब हम बात करते हैं क्वेशन क्वेशन नंबर 18 की मज़ेदार है भाई मज़ा आएंगे चालो क्वेशन नंबर 18 देखो तो निपूर भारत अभियान यह जो निपूर भारत जो अभियान है इसका उद्देश्य है कि बच्चे पठन तथा लेखन में निपूर्ता हासिल करें यह यह एनिप 2020 की यहाँ पर की जा रही है तो चलो देखो अब जो है निपूर भारत की जब बात की जा रही है तो विद्याला में प्रवेस करें तब यह शुरू हो जाएगा क्या कक्षा 3 में पहुंचे क्षा 6 में पहुंचे क्षा 8 में पहुंचे तो जब निपूर भारत की यहाँ पर बात की जा रह भाई अब ध्वनी की सबसे छोटी और अर्थपूर नहीं कई क्या हो सकता है रूप विधान वर्ण संकेत स्वनीम या वाक्य विनियास तो क्या होगा भई सबसे छोटी स्वनीम क्या होगा स्वनीम ठीक है सी इसका उचित आंसर आजाएगा क्लियर है चले क्वेशन नमबर 20 फटा फट करेंगे भाई देखो कोशन नमबर 20 है धंदार तरीके से हम बात कर रहे हैं एकदम धमाकेदार mcq प्रती दिन आपको मिलने लगे गए 30 mcq रोज चलेंगी भाई रोज चलेंगी 30 mcq चलिए देखो जब सिसू 2-3 महिने की आयू में स्वर्धोनियों को बोलने में शक्षम हो जाते हैं मतलब 2-3 महिना का जब कोई सिसू होता है तो वह जो है स्वर्धोनि को बोलना शुरू कर लेते हैं इस अवस्था को क्या कहेंगे 2-3 मैं इसको completely मैं जो मराठन क्लास लिया हूँ न उसको बहुत ही बहतर तरिके से मैंने इसको समझाने का प्रयास किया है तो क्या कर लगता है बबलाने लगता है किलकिलाने लगता है एक सब्दी बुद्बुदाने लगता है या रूप विधान तो इसका अंसर क्या हो जाएगा भई वो क्या करने लगता है 2-3 महने की यहां पर बच्चा दो से तीन माहावाले एज में वो करने लगता है। ठीक है क्लेर है भई चली आगे बड़ते हैं क्वेशिन नमबर ९ह देको कबीर जो हे 6 भीन भासाओं में प्रवा बहुताओं के साथ बोलता है । ठीक है, कितनी भासा बोल सकता है, कभीर, 6 भासा बोल सकता है, तो यह जो भासाई योगेता, उसे क्या बनाएगी, 2 भासी वक्ता, 1 भासी वक्ता, या भासा बनाएगी, तो क्या बनेगा भई, देखो, बच्चा 2 भासा बोलता, तो 2 भासी बनाता, बच्चा 1 भासा, तो 1 भा किसमें आंसर शिपा है आपके question में ही आंसर शिपा है यह अपने question समझ लिया तो आपने answer समझ लिया ठीक है ना चलो आगे बढ़ते हैं और question number 22 की तरब देख लो गई question number 22 है question number 22 का अता क्या है पियाजे के अनुशार बच्चे के समग्र बौधिक विकास के लिए अब बच्चों के जो समग्र बौधिक विकास है तो बच्चों के समग्र बौधिक विकास के लिए option है आपके पास चार भास के कोई भूमिगा नहीं है भासा सबसे महत्पूर पहलू है भासा मात्र एक पहलू है या भासा विकास का अंग नहीं है तो क्या है भाई प्याजे के अनुसार बच्चे के समग्र बौधिक विकास की यहाँ पर बात की जा रही है ठीक है किसकी बात की जा रही है समग्र बौधिक विकास तो समग्र बॉद्धिक विकास भासा का सबसे महत्पूर्ण पहलू है ये तो निगेतिव है भाई आलेटी कर जाएगा भासा एक मात्र यहाँ पर बोल रहे है न ये भी निगेतिव है मेरे दोस्ट अंग नहीं है आलेटी निगेतिव यहाँ पर सोव तो अखी ओप्सन आपक पहलू है है ना यहीं आ जाएगा ना ओके चलिए नमबर 23 फटा फट देखो जो मस्की की परिभासिक सब्दा वाली सहस्ता योग्यता को किस रूप में किस रूप में समझा जा सकते है जन्मजात होती है क्या होती है बच्चों में भासा सीखने की जो छमता है जन्मजात हो होती है बच्चों में भासा सीखने की जो छमता है जन्मजात होती है और बच्चों के मस्तिक्स में एक डिवाइस होता है जिसे एल एडी लेंग्वज एकोजिशन डिवाइड भासा अधिग्रहार भासा अर्जन यंत्र कहा जाता है डायरेक्ट आपको उत्तर आ जाएगा लिए और बाकि कट जाए का तीक है वह समाझ गया ऐसा अर्जन क्या है प्रथम भास प्राछ वस्तर यहां पर अब होस्ट लेंग्वूज एकोजिशन है क्या muscle बद्यार्ति के सचेत प्रयास है विद्याला के प्रमोगतिविधी है प्रशिक्षण के द्वारा होती है या प्राकृतिक प्रक्रिया है तो क्या प्रक्रिया है भई क्वेशन नमबर 24 देखो अब यहाँ पर अरजन एक सब्द दिग गया आपको अरजन आखी कान मून के की प्राला धोलेवा भई काबर जहाँ पर आपको अरजन दिग गया न तो वो प्राकृतिक प्रक्रिया है चूप चाप आप बना देना चूप चाप अप्सन लगा देना प्राकृतिक प्रक्रिया प्रक्रिया इधर इधर सोचने की जरूरत ही आपको नहीं पड़ेगी मेरे दोस्त ठीक है बई चलो एक कक्षा ऐसा कक्षा जहां बच्चे अपनी मात्री भासा से सुरुआत करते हैं उसके बाद उन्हें अत्रिक्त भासाओं का सिक्षन दिया जाता है मतलब पहले वह मदर ल मतलव सेखेंड लांग्वेज सेखेंड लैंग्वेज ही नहीं जब बात की जाती है कक्षा की तो बात कीक्षा में एक तो हिंदी शिखाएंगी इंगलीज सिखाएंगी और संस्कृत बहुत सारे भासचा यहां पर मतलब कशा वाता व्न Cordara जा रहा है própria है । यह कोटचन न Ji देख लो दोस्त किसी एक विच्ण को अव्चारिक तरीके से संप्रेशित किया जाता है कोई एक ठॉट है कोई एक Mae उसको संप्रेशित किया रहा है उसी विच्एर को अनौव किया जा रहा है एक भासिक वक्ता इस को क्या का? यह मतलब ट्रांसलेटर जो होता है ना जैसे मुझे तमिल नहीं आता साउथ इंडियन के लेंगोज मुझे नहीं आती मुझे इंग्लिस आता है तो वह साउथ इंडियन में बोल रहा है मैं इंग्लिस में उसको ट्रांसलेट कर रहा हूं यह वह इंग्लिस बेल रहा है इंग् कोड मिक्सिंग कोड स्वीचिंग एकदम ज Например कोड स्वीचिंग है ठीक है मतलब यहाँ पर ट्राशलेट नहीं होता यहाँ पर क्या किया जा मतलब देखो मैं जिस भासा को बोल रहा हूं कई भासा उसमें यूज हो रहा है लेकिन यहां पर एक भासा से दूसरे भासा में कोड स्वीचिंग यही कहलाता है एक भासा वह बोला मैं दूसरे भासा में ट्रांसलेट करके बोल रहा हूं कोड मिक्सिंग में कई भासा आप मिला देते हो चीक है फिराल यह इसका अंसर जो है बी आ जाएगा ओके भाई चली कोशन नमबर 27 फटा फट करते हैं बिल्कुल देखो चलो भई नौम चौमस्की आप अभी आमने इसको बता दिया नौम मस्की तो बच्चे दुरूत गती से भासा अर्जित करते हैं सभी संस्कृतियों में भासा अधिगम का प्रतिरूप अधिकांस एक जैसा है भासा विकांस अधिकांस बच्चों में समान आयू के आसपास होता है यह भासा केवल सिखी जाती है अर्जित नहीं की जाती है तो किसकी तरब जाओगे देखो सभी संस्कृतियों में भासा दिग्रम को पति रूप अधिकांस्ता एक भई यहाँ पर कल्चर की बात हो रही है यहाँ पर संस्कृति की बात हो रही है तो भासा सभी संस्कृति में तो एक ही जैसा होगा अगर चौमस्की कहता है कि एलेडी रहे है ठीक है चली क्वेशन नंबर 28 फटाफवट नॉम्चव मस्की से जुड़ा हुआ बहुत प्रिशन आता है आपके हैं ना इक्जाम में तो नॉम्चव मस्की के सिध्धान के नुसार हम सभी सहजात समझ के साथ जैन्म लेते हैं कि भासा कैसे कारे करती है सहजात समझ के साथ कैसे जैन्म लेते हैं बाई ओप्सन को समझ के पहले देखो संकेत भासा सारभ्होमिक व्याकराण बुनियादी सिक्षा या व्यवहारिक विद्ज्ञान की बात हो रही है तो जो बच्चा है नम्चमिसकी के नुसार सहजात समझ मतलब एक समझ जो कि सारभ्होमिक मतलब और उसके अंदर में व्याकराण का गूर होता है तो सारभ्होमिक व्याकराण ये आ जाएगा ठीक है ना ओके चले कोशन नमबर 29 भई फटा फट कोशन नमबर 29 देखो प्रोटिनार क्या करते है बहु भासिक शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें शिक्षार्थी विद्यालाय में अतरिक्त भासा सीखने से पहले किसकी सुरुआत करते हैं मेरे दोस्ष अपनी मात्री भासा को द्यूतिय भासा को संकेत भासा को या बहु भासा को किसकी सु दुरू तो आप मात्री भासा से करोगे ना, उसके बाद उसी का help लेके उसी के उपयोग से आप फिर other language को सीख पाते हो, ठीक है, last question है भाई, इस सीरीज का, सिर्फ last question है, ये लो देख लो, आपका अंतिम प्रश्न है, आपके screen पर so हो गया होगा, देख लीजिए, 30 question देखो, दुरूतिय भासा के सिक्षान सास्त्री अभ्यास में खाली स्थान के द्वारा सरचना को बहतर तरीके से आत्मसाद किया जाता है, यहाँ पर second language की बात हो रहे हैं ना, तो समाने प्रयोग होने वाले वाक्यमी न्युवासियों के अभ्यासर पुन्रावित्ति जिसको दोरा बोलते हैं ना, और रोचग विशय समागरी के साथ अंतह पूर्ण अर्थ पूर्ण अंतहक्रिया या भासा के अर्थ पूर्ण अंतराण और लोकां तथा सहयता, तो दुरी भासी, जुतिय भासा के सिक्षान सास्त्री अभ्यास के यहाँ पर बात की जाने, मतलब दुसरी भासा सिख रहा तो प्रैक्टिस मैट मैन पर्फेंट प्रैक्टिस ही इंसान को पूर्ण बनाता है, तो भाई प्रैक्टिस तो होगी ना, इस चीज में कि नहीं होगी, बटाओ भाई पटाफ़ट होगी, लेकिन यहाँ पन निगेटिव आड़ आ गया, पूर्ण रवित्त होगी, यह और डिक कर जाएगा, समझ रहे हैं न चीजों को, तो दूसरा आपसं को देखो भाई एक बार, अर्थपून अंतहक्रिया, यह अर्थपून अंतहक्रिया, बेलकुल, यह सही और सटिक आंसर आएगा, ख्लियर है भाई, ओके, ठीक है, तो आई होप, आप आज का जो सेशन है, आज को जो वीडियो है, आपको बहुत ही मज़ेदार लगा होगा, तो चलिए, फिर से हम अगले सेशन में चर्चा करेंगे, अगली क्लास में, फिर जो है 30 MCQ के साथ, आपसे मुलाकात होती रहेंगे, जैहिन वन्यमातरम,